उज्जैन के न्यायालय द्वारा आरोपी सुनील परमार को धारा 302 भादवि में आजीवन कारावास एवं पाँच हजार रुपए के अर्थदंड से दंडित किया गया। दिनांक 8 दिसंबर को बिरला अस्पताल के पास खाली प्लॉट झुग्गी झोपड़ी में नातिन काजल उर्फ कालीबाई की बिरला अस्पताल के पास खाली प्लॉट में हत्या कर दी गई थी। छह वर्षीय बालक की गवाही तथा DNA के आधार पर आरोपी को दी आजीवन कारावास की सजा न्यायालय द्वारा दी गई।
न्यायालय में विचारण के दौरान भंवरबाई पक्ष द्रोही हो गई, किंतु मृतक कालीबाई के पुत्र द्वारा घटना के संबंध में बताया गया था कि आरोपी द्वारा ही चाकू से मृत्यु की गई है। अनुसंधान के दौरान POLICE द्वारा परिस्थिति जन्य साक्ष्य एकत्रित किए गए, जिसे अभियोजन द्वारा न्यायालय में साबित किया गया था। परिस्थिति जन्य साक्ष्य में अभियुक्त द्वारा घटना के समय पहने हुए कपड़े एवं घटना के समय प्रयुक्त चाकू पर पाए रक्त तथा मृतका के रक्त के नमूने का DNA कराया गया। DNA प्रोफाइल पॉजिटिव प्राप्त हुआ। मृतका के शरीर पर 15 कटे हुए घाव आए थे, जिन्हें मेडिकल रिपोर्ट एवं पीएम रिपोर्ट के आधार पर साबित किया गया था। डॉक्टर व्यास द्वारा बताया गया कि न्यायालय में अपने निर्णय में अर्थदंड की राशि पाँच हजार रुपए मृतका के पुत्र को बतौर क्षतिपूर्ति दिए जाने का तथा मृतका के पुत्रों की उम्र छह एवं उम्र चार वर्ष की होने तथा पिता द्वारा पहले ही उन्हें परित्यक्त कर दिया गया है तथा मृत्यु हो गई है। ऐसी स्थिति में न्यायालय द्वारा सचिव विधिक सेवा प्राधिकरण को प्रतिकरण योजना के तहत मुआवजा देने हेतु समिति के समक्ष मामला रखने का निर्णय में लेख किया गया है तथा मृतका के दोनों पुत्र जो कि अनाथ हो गए हैं, घटना के समय विद्या अध्ययनरत थे, इसीलिए राज्य उनके शिक्षण एवं पोषण की जवाबदारी ले और उनका उचित व्यवस्थापन करे। इस हेतु सचिव विधिक सेवा प्राधिकरण को निर्णय में लिया गया है।
आज जो है उज्जैन के जिला एवं सत्र न्यायाधीश महोदय श्री एस के पी कुलकर्णी महोदय के द्वारा उज्जैन के जघन्य एवं सनसनीखेज के मामले में, जिसमें एक महिला की चाकू से गोदकर हत्या कारित की गई थी, जिसमें धारा 302 भादवी में आरोपी सुनील परमार को आजीवन कारावास से दंडित किया गया है।
सर इसमें क्या विशेष रहा था कि बच्चों की वो लेना पड़ी गवाही को?
ये एक्चुअल में घटना इस प्रकार है कि मृतिका काजल और कालीबाई बिरला अस्पताल के पास खाली प्लाट है महानंदा नगर में, वहाँ पर झुग्गी झोपड़ी बनाकर अपने दो बच्चों छः वर्ष उम्र और चार वर्ष उम्र तथा भंवर बाई के साथ रहती थी। कालीबाई को इसके पति द्वारा छोड़ दिया गया था। इसके पास जो है कालीबाई के पास में अभियुक्त सुनील परमार का आना जाना था। कालीबाई द्वारा उसे मना किया गया था कि वह उसके पास नहीं आए। इसी बात को लेकर दिनांक 8 दिसंबर 2018 को शाम 5 बजे अभियुक्त सुनील परमार द्वारा कालीबाई को बुलाकर उसके झुग्गी झोपड़ी के पास में बुलाकर चाकू गोद कर जो है आ, मारा गया था। इस घटना को भंवरबाई और उसके दोनों बच्चों द्वारा देखा गया था। इस घटना में जो है आ, इसका जो इनके जो दोनों लड़के हैं वो मुख्य गवाह थे तथा भंवरबाई जो है मुख्य गवाह थी। न्यायालय में विचारण के दौरान भंवरबाई हॉस्टाइल हो गई थी, उसने अभियोजन कहानी का समर्थन नहीं किया था, लेकिन उसके लड़के द्वारा जो है न्यायालय को ये बताया था कि अभी सुनील परमार ने ही जो है आ, उसकी माँ काजल और कालूबाई की चाकू गोद कर हत्या कारित की गई थी। इस मामले में चूँकि दोनों बच्चे अनाथ हो गए हैं क्योंकि पिता द्वारा उन्हें परित्यक्त कर दिया गया है तथा माँ की हत्या हो गई है, तो न्यायालय द्वारा जो है दोनों लड़कों के लिए पाँच हज़ार रुपये फाइन जो आरोपी को किया।
Bureau report, Dabang news.